हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको अब बिटर सुइट लाइफ ये 2015 की एक्शन ड्रामा कोरियर मूवी एक्स्पेंड करने वालो इस मूवे में गैंग का बॉस हमारे मेन कारेक्टर को एक लड़की पर नज़र रगने के लिए बोलता है और अगर situation खराब होगे तो उसे उसे मारना भी है इसी लड़की के वज़े से आगे चीज़े complicated हो जाती है तो आगे क्या होता है या हमारे explanation में हम जारेंगे तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा main character जिसका नाम है सुनगो यह हमें एक स्टोरी सुनाता है इस स्टोरी में एक छोटा लड़का अपने टीचर से बुझता है वो पुझता है कि जाड़ पर यह जो बत्ते लहराते है इसके पीछे reason क्या है क्या यह अपने आप लहराते है या हवा की वज़े से लहराते है टीचर छोटे लड़के को कहते हैं ये दोनों गलत है एक्चुल में ये तुम्हारा मन है जो डोल रहा है ये स्टोरी यही खतम होती है और हमारा मेन कैरिटर सनू हमसे इंट्रोडियूस होता है सनू एक गैंग के लिए काम करता है और रेस्टोरन समालने का काम उसे असाइन किया गया है हर रात की तरह एक रात वह इसे होटेल मैनेज कर रहा होता है कुछ लोग होटेल में आते पर वो जरा लेट होते और वहाँ से जाने का नाम भी नहीं लेते वो ट्रबल क्रेट कर रहे इसके बाद निक सिन में सनू अपने बोस से बात करा है यह हम देख सकते हैं सनू के बोस के पास एक प्रॉल्म है एज होटेल सनू चलाता है कि किसी और ग्याएं के मेंबर को चाहिए यह दोना एक दुसरे की दुश्मन है तो एक बड़ी प्रॉल्म बन सकती है बोस सनू से और भी बात करते हैं वो गहते हैं कि तुम्हें मैं और एक काम पर भीजना चाता हूँ बॉस के गल्फ्रेंड है जो शंगाय में रहती है बॉस बीच बीच में उस पर नजर रखता रहता है उसे पता चला है कि उसकी गल्फ्रेंड का एक फ्रेंड बन चुका है पर एक साथ घुमने फिरने लगे इन दोनों में चल क्या रहा है इन में रिलेशनशिप क्या है यह सब बॉस को जानना है वो किसी पर भी ट्रस नहीं कर सकता तो सन्वू को जाने के लिए बोलता है बॉस सन्वू से कहता है यंग लोगों में छोटी मोटी बाते तो होती रहती है पर अगर वो मुझ पर चीट करियोगी तो वहाँ जाकर उसे तुम मार कर आओ सन्वू फिर बॉस की गल्फ्रेंड से मिलने के लिए शंगाई पहुच जाता है यह बॉस की गल्फ्रेंड हमारा और एक में गारेटर है इसका नाम है हीसू सन्वू हीसू के पास आता है और बहाना बना लए मना कर देती है तो सम्वू कहता है कि मुझे ओर्डर मिला है तुम्हें कहीं भी जाना और यह लिन के लिए उसका पीज़ा करती है फिसू का फृेंड हैं जिसके साथ दिन बर गुं थी ए खाना खादी एक क्लव में जाती है यह दोनों कपल्स की तरह ही है रात में अच्छा कर रहा है इसके बाद नेकसिन में हम देखते हैं कि सन्वू और उसका फ्रेंड बाते कर रहे हैं वह सन्वू से कहता है कि जिन लोगों को तुमने मारा था वह हमारे ऑपोजीट गैंग के मेंबर थे यह वही ऑपोजीट गैंग है जो होटल बाय करना चाहता है इनके एक कॉल उठाता है वह बीक से कहता है कि अगर तुम्हें मुझसे कुछ भी बात करनी है तो आकर फेस टू फेस करो मैंसे फोन पर बात ने करने वाला बीक जब सन्वू से बात कर रहा था तब उसके आदमी उसके आसपास थे सन्वू ने बीक का कॉल काट दिया इस पर बीक का आदमी हसने लग जाता है विक को बहुत गुसाता है और उसको फोन से हो मार देता है विक भी हमारा बहुत भी डेंजरस केरेक्टर है सन्वू रात में घर पर आता है पर आज उसे नीन ने आती वो हिसू के बारे में सोचता रहता है हिसू उसे बहुत ही बीटी फुल जाते हैं हिसू सनु से जर्ड डर दिए तो उसे पुछती है क्या तुम वसुली करने वाले हो क्याने कोई पैसे नहीं देता तो क्या तुम्हें भेज़ा जाता है सनु कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं खोटेल समालता हूँ बस उतना ही काम में करता हूँ सनु बहुत ही शाय होता है तो जादा बात नहीं कर पाता हिसु से कहती है कि तुम से बात करना है बहुत ही बोरिंग है जब इनका लंच कतम होता है तो मौल में हिसु एक लैम देखती है जो उसे बहुत पसनाता है वो उसकी प्राइस पुछती है पर प्राइस की वज़े से इसे लेना कैंसल कर देती है ये फिर एक दूसरे से गुटबाय लेते है पर सन्वू दिन बर हिसु का पीछा करता रहता है हिसु बहुती प्यूटिफुली चेलो बजाती है तो ये भी सन्वू देखता है सन्वू को फिर उसके फ्रेंड का कॉल आता है बिक उसके होटेल में आ चुका है ये उससे बात करना चाहता है बिक सन्वू से कहता है कि हमारे बीच कुछ mis-understanding है जो दूर हो सकती है सन्वू कहता है कुछ mis-understanding नहीं है तुमने तुमारे आदमी को मुझे दंकानी के लिए भेजा था तुम्हें क्या लगता है? तुम कुछ भी कर सकते हो क्याईकर वो बिक को भहाँ से निकाल देता है यह क्याई कर वो वहाँ से चला जाता है हिसु जहाँ प्रैक्टिस करती है तो वहाँ सन्वो रात में उसे मिलने के लिए आता है पर वहाँ अल्डेडी हिसु का एक फ्रेंड है सन्वो फिर से हिसु और उसके फ्रेंड का पीछा करता है हिसुगा फ्रेंड उसे घर बर ड्रॉप करकर वहाँ से चला जाता है सन्वो थोड़ी देर तक वही रुखता है और फिर वहाँ से निकल जाता है सन्वो जब फोन पर बात कर रहा है तब एक गाड़ी से उसका एक्सिडन्ट हो जाने वाला था वह आगे जाता है तब उसे रियालाइज होता है कि जिस गाड़ी से उसका एक्सिडन्ट होने वाला था एक गाड़ी हिसु के फ्रेंड की थी वो ओपजी टारेक्शन में जा रही थी इसका मतलब है हिसु को मिलने के लिए फिर से उसका फ्रेंड आया था सन्मो जल्दी से हिसू के अपार्मेंट तब पोश्टा है जैसा उसे लगा था वैसा है हुआ है वो बेना कोई आवाज करें अपार्मेंट में घुश जाता है हिसू का फ्रेंड भी यही है अब कनफर्म हो चुका है कि हिसू और उसके फ्रेंड में रिलेशनशिप थी जो बहुत को लग रहा था वो सब कुछ सही था सन्मो को इंस्ट्रक्शन मिले है हिसू अगर चीट करियोगी तो उसे उसे मार डालना है हिसू के फ्रेंड को सन्मो बहुत मारता है हिसु रो रही होती है तो सन्वू को भी बुरा लगता है बहुत दिनों से वो हिसु का पीछा कर रहा था तो एक तरफा उससे वो प्यार करने लग गया है वो उसे मार नहीं सकता वो सोचता है और हिसु को और एक सिकंड चांस देना चाता है वो कहता है कि तुम लोग जो भी तुमारी relationship है अब इसे तोड़ दो आज जो भी सब हुआ है ये सब मैं भूल जाओंगा हीसु का boyfriend वहाँ से चला जाता है हीसु बहुत रोती है और सनु उसे कहती है ये जो तुम कह रहे हो ये possible नहीं है मैं उसे बहुत प्यार करती हो और मैं उसे बुला नहीं सकती सनु उससे समजाने की कोशिश करता है हो कहता है ये तुमारी सब कुछ अच्छा हो इसलिए मैं सब कर रहा हूँ हीसु ये मानने के लिए ready नहीं है वो उसे निकल जाने के लिए कियती है हिस्शु को नाराज देखकर सन्वू वे बहुत ही गुस्सा हो जाता है वो जब घर पर आता है तो पारकिंग लॉट में उसका कोई पर रहा है सन्वो अपनी गाड़ी से बैट निकालता है और पारकिंग लॉट में के आदमी से कहता है कि तुम्हें अगर fight करनी है तो जल्दी से start करते है यह आदमी पीक ने बेशा है यह कहता है कि सिर्फ तुम्हें तीन शब्द बोलने है कि मैं गलत था यानि कि उसे sorry कहना है अगर सन्वो ने पीक को sorry कह दिया तो सब कुछ यही कतम हो जाएगा बीक अपनी insult को भूल जाएगा पर सन्वो यह नहीं करने वाला वो उस आदमी को भाड में जाने के लिए कहता है इसके बाद next in में हम देखते है कि सन्वो को boss हिसू के पास आता है हिसू आज उससे सही से बात नहीं कर रही boss को समझ आता है कुछ ना कुछ तो गड़बड है जैस घर में हिसू रह रही है सुन्वो के boss ने हिसू को जो घर दिया है इस घर से भी वो निकल जाने वाली है boss हिसू से कहता है कि तुम किसी भी जीश से नहीं डरती इसी वज़े से मैं तुमें बहुत लाइक करता हो वो हिसू को धमगी देता है वो खेता है कि तुम जब यंग होती हो तुम्हारे पास बहुत सारा पेशन्स होता है पर अगर एज बढ़ता गया तो पेशन्स से तुम लूज करते हो यानि कि हिसू ने अगर कुछ ट्राइ किया सन्वो उस पर हसा था तो बिक कहता है कि अब हसो तुम्हारी हसी कहा गई बिक उसे मारने वाला था तब उसे कॉल आ जाता है सन्वो को गाड़ी में डाल कर एक सुमसान जगा पर लेकर जाया जाता है जो भी सन्वो ने किया है यानि कि हिसू को और उसके लवर को छोड़ दिया है यह सब कुछ बॉस को पता है सन्वो से वो बहुत ही अपसेट है बिक और बॉस भी एक साथ काम करने लग गये है और सन्वो इसका विक्टिम बन चुका है बॉस सन्वो से बुचता है कि ऐसा तुमने क्यों किया मैंने तुम्हें कहा था कि उन्वोनों को तुम्हें मार डालना है तो मुझे कॉल कर सकते थे सन्वो गहता है कि मुझे लगा था कि मैंने जो चूस किया है वो एक अच्छा सोलूशन होगा बहुत सन्वो के फ्रेंड को ही सन्वो के साथ क्या करना है इसके instruction देखर वहाँ से चला जाता है सन्वो का friend उसके लिए एक बड़ा सा गड़ा खोता है वो जिन्दा ही उसे उसमें काड़ देते है बहुत बारिश हो रही थी तो सन्वो struggle करकर इस गड़े से बाहर आ जाता है बहार सन्वो का friend उसका अभी भी वेटी कर रहा था सन्वो अपने friend से कहता है कि मेरी life के साथ तुम games मत खेलो उसके friend को इससे कुछ भी फरग नहीं पड़ता friend फिर सन्वो को cell phone देता है वो कहता है कि 15 मेरी तुम्हें boss का call आएगा तुम बॉस को जो भी सब कहना है तुम उस पर उसे कह सकते हो सन्वो फिर boss को call लगाता है और बात करता है बात करने के बाद अपने friend को mobile देता है friend notice करता है कि इस mobile में तो battery ही नहीं यानि कि call लगा ही नहीं था सन्वो mobile के battery से ही अपने friend की आग फोड़ देता है कि बहुत ही brilliant लड़का था जो मेरे लिए काम करता था उसने एक दिन एक गलती कर दिये वो एक छोटी सी गलती थी मैं सिव चाहता था कि इस गलती को admit कर ले उस लड़के ने उसकी गलती को admit नहीं किया इसी वज़े से उसे मुझे मार डालना पड़ा गलती छोटी है या बड़ी इसे को भी फरक नहीं पड़ता अपनी गलती को उसे माल लेना चाहिए था सनू को लगता है कि उसने जो किया वो सही किया और वो admit नहीं कर रहा कि उसने गलती किया इसे वज़े से उसका बॉस उस पर बहुत नाराज है सनू भाग चुका है तो अब यह situation और भी खराब हो गई है सनू अपने फ्रेंड को कॉल करता है और उससे कुछ पैसे माग लेता है सनू भी पहले गैंकाई मेंबर था तब उसे सब कौनडाइस विगरा मालूम है अपने खुद के बॉस से ही उसे लड़ना है तो बहुत सारी गन्स लगेगी एक सप्लाइर को कॉल करकर उसे एक जगा मिलने के लिए बुलाता है इस सप्लाइर को पैसे देता है पर इस सप्लाइर बहुत ही सस्पीश है से उसे लगता है कि सन्वो शायद पुलिस के लिए काम कर सकता है सप्लायर फिर खुद के बॉस के बास सन्वो को लेकर आता है सन्वो अपने गैंग के बारे में सप्लायर के बॉस को कहता है सप्लायर फिर उसे गन देता है एक नई गन है जो बहुत ही effective है इसे खोलना कैसे है फिर से जोडना कैसे है यह सब उसे सिखाता है सप्लायर का बॉस कन्फरम करने के लिए होटेल में कॉल लगाता है तब ही उसे सब को situation पता चल जाती है सन्वो को उसे मार डालना है यह उसे instruction दी जाती है सन्वो फिर सप्लायर ने जो उसे गन दी थी इसी गन से वहाँ सब लोग को मार डालता है रात में हो directly बिग के पास आता है बिग को लगा था कि सन्वो अब तक मर चुका होगा तो उसे देखकर बहुत ही surprised होता है सन्वो कहता है कि तुम्हारे smile कहा गई अब तो तुम नहीं हसरे बिग कहता है कि हम लोग professional है professional की तरह लेते है मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया वो एक bad में मेरी समझ कर तुम भूल जाओ सन्वो कहता है कि bad मेरी इस तो तुम भूला सकते हो पर किसने तुम्हारे साथ वो किया था उससे तुम पनीज भी तो कर सकते हो विक उसके पास आकर उसे समझाने की कोशिश करता है सन्वो का ध्यान नहीं होता तब विक एक चाकू निकाल कर सन्वो के पेट में डाल देता है बहुत सारे वार उस पर करता है सनु बहुत ही इंजोर हो जाता है गन निकालता है और बिग को मार डालता है सनु हिसु को कॉल लगाता है वो कैसी है क्या करी है यह सब उसे जानना है उसने सिर्फ हिसु की आवाज सुन ली यह भी उसके लिए इनफ होगा पर हिसु उसका call मीस कर देती है हिसु जब घर पर आती है तब उसके लिए gift आया हुआ है ये gift सनु छोड़ कर गया था हिसु देखती है तो इसमें एक lamp है जो lamp उसे mall में पसंद आया था सनु को पता था कि हिसु को ये lamp पसंद है सनु अपने wounds पर मलम पट्टी करता है उसके friend ने उसको दगा दिया था तो उसे mark कराता है इसका बाट directly अपने boss के पास पहुँचता है उसका boss उसे कहता है कि इस चीज़ को ज़्यादा तुम बढ़ा हो मन्त सनु कहता है कि अब ये मेरा last stop है ये हासे में कही भी नहीं जाने वाला वो अपने boss से बुझता है कि मैंने 7 साल तक कुट्टे जैसे तुमारी लिए काम किया है तुमने मेरे साथ ये क्यों किया boss कहता है कि तुमने मुझे insult किया सनु कही reason पसंद नहीं आता वो कहता है कि सचुच में reason क्या था ये तुम मुझे बताओ इतना सब कुछ गलत कैसे हो गया क्या तुम सचुच में मुझे मार डालने वाले थे boss कहता है तुम्हें हो क्या गया है क्या तुम हिसु की वज़े से ये सब कर रहे हो सनु को गुसाता है और boss को मार डालता है यह हम देखते हैं कि सनु को बीचे से गोली लगती है यह बीक कह आदमी है जो सनु के boss को और उसकी gang को मारने के लिए आये थे सनु हो भी या आये तब उसे भी वो गोली मारते है इन दोनों गैंग्स में गोलिया चलती है ते निवहारा रहे हैं, ये देखकर उसे हिसु की याद आती है, हिसु को चेलो प्ले करता हूँ देखकर बहुत ही खुश हुआ था, गैंग का और एक आदमी हिस वर्टेल में आता है, सन्वू को वहाद एक आदमी हिसे आता है अपने चेहरे पर एक स्माइल के साथ वो मर जाता है सनु वो मूवी के लास्ट में हमें और एक स्टोरी सुनाता है एक चोड़ा लड़का पीछ राद में उठ गया और वो रोने लग गया टीचर ने पूछा तुम रो क्यों रहे हो? क्या तुमें बुरा सपना आया? यह एक्चुल में उनका मन है, उनका माइंड है, जो यह सब देख सकता है यह स्टोरी सनु जेस तरह से हिस्टो से प्यार करता था, इस प्यार को रिप्रेजेंट करती है एक rational world में हम reason नहीं देश सकते हैं कि सन्वो हिसु से प्यार क्यों करता था हिसु को देखते ही उसे प्यार हो गया था इसके पीछे और कोई reason नहीं था मुवी की last की story को हम अगर समझे बच्चा गेता है यह जो dream उसने देखा था वो बहुत ही beautiful था पर वो कभी भी सच नहीं हो सकता था लाइफ की reality को सोच कर वो रो रहा था यही चीज सन्वो के साथ भी होई थी वो हिसु के साथ रहना जाता था पर हिसु किसी और के साथ प्यार करती थी अगर वो चाहता भी तब उसका बॉस यह सब नहीं होने देता जब तक सन्वो का बॉस जिन्दा था तब तक हिसु सही से अपनी लाइफ जी नहीं पाती बॉस ने पहली हिसु को धमकी दी थी सन्वो के साथ भी जो सब हुआ उस सब का उसने बदला ले लिया लास्ट में हिसु को याद करते हुए एक स्माइल के साथ उमर गया उसे मालूम था कि अब हिसु सेफ री जी सकती है इस मूवी का नाम भी बिटर स्वीट लाइफ है यानि कि कुछ कर वी कुछ स्वीट इसी तरह से इस मूवी की बिटर स्वीट एंडिंग हो जाती है अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिफेशन आइकोन दबाना भी मत भूले यानि कि सब मूवीज आपको मिल रहे हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तबते के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया